नमस्कार, आप देख रहे हैं kashish news और आपके साथ मैं हूं दीपक शर्मा। फिर एक बार मोदी सरकार, लेकिन अब की बार 400 पार का दावा धराशायी हो गया। Exitpoll तमाम संस्थानों, मीडिया घरानों के द्वारा आपने देखे, लेकिन kashish news ने सितारे किसके गर्दिश में हैं और किसके चमक रहे हैं, ये सितारों को देखकर आपको बताया था। और kashish news ने जो कुछ भी बताया करीब करीब वही सटीक और सबसे नतीजों के नजदीक सामने आया। हमने आपको exitpoll में क्या कुछ दिखाया था उसकी एक छोटी सी झलक आपको दिखा देते हैं, जिससे आपको ये पता चल जाए कि जो सितारों को हमने पढ़ा था, हमारे मेहमानों ने, जो विशेषज्ञ हैं, उन्होंने जो उन सितारों को पढ़कर आपके सामने रखा था वो कितना तथ्यपरक था और धरातल पर कितना खरा साबित हुआ। एक झलक देखिए और फिर हम आगे बढ़ेंगे।
राजयोग तो उनको है, लेकिन यहाँ दिक्कत क्या आई, कर्म भाव में दसम स्थान बृहस्पति का होता है, बृहस्पति तो उसमें विराजमान है, लेकिन उसमें शत्रु भी बैठे हुए हैं, शुक्र भी शत्रु हैं, बुध भी शत्रु बृहस्पति के हैं, तो ये दोनों जो हैं ये, ये थोड़ा सा डिस्टर्ब करेंगे इनको। और जहाँ तक हो सकता है कि मोदी जी को थोड़ा सा दिक्कत उत्पन्न होगा, क्योंकि इसलिए कि मंगल जो है इनका अष्टम भाव में जा रहा है और मंगल की महादशा चल रहा है, तो मंगल की महादशा में स्थिति क्या बनती, काम नहीं बनेगा, समाज जो है आपको है के दृष्टि से देखेगा, काम नहीं बनाएगा। और शनि महाराज क्या है कि शनि महाराज शत्रु है मंगल के, दोनों तो शत्रु हैं एक दूसरे के। और सूर्य जो है राजयोग लेकर आते हैं, तो सूर्य महाराज जो है इनके केंद्र, केंद्र को देख रहे हैं, तो जिसके वजह से क्या होगा कि सरकार बनने में थोड़ा सा इनको बनाने में दिक्कत उत्पन्न हो। राजयोग इनको है, क्योंकि सरकार किसी का पूर्ण बहुमत में नहीं बनने वाली है, और ज़्यादा तक बढ़त बना सकता है अलायंस, जो गठबंधन है, इंडी सरकार जो है बनाया, लोग गठबंधन जो किया है उन लोग का बढ़त बनेगा।
हम्म, हम्म। मतलब ये जो अकेले बीजेपी कह रही है 370 हम लाएंगे, वो आंकड़ों के साथ बहुमत, अकेले पूर्ण बहुमत वाली सरकार जो 2019 में स्थिति थी वो 24 में नहीं होगी।
क्योंकि हाँ, नहीं तो 2019 और 2019 वाली स्थिति नहीं बन पाएगी ना, 2014 वाली स्थिति नहीं बन पाएगी, क्योंकि ग्रहों का चाल बहुत खराब चल रहा है, इसलिए थोड़ा सा तनी, मोदी जी को शिकस्त तो देगा ग्रह।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म,
की कुंडली तो देखे ही, मैंने बीजेपी की कुंडली देखी, मैंने इस देश की कुंडली देखी। बीजेपी और भारत दोनों की कुंडली में चंद्रमा की महादशा चल रही है और मोदी जी के कुंडली में चंद्रमा उनके भाग्य का स्वामी है, लग्न में बैठा है, राजयोग में बैठा हुआ है।
हम्म,
तो देश की परिस्थितियां, देश और दोनों एक दूसरे के लिए पूरक हो जाएंगे। देश को मोदी की जरूरत है और मोदी को देश की जरूरत है। दूसरा, भारत की कुंडली में चंद्रमा की दशा में शुक्र की अंतर्दशा चल रही है और ये दोनों फीमेल प्लानिट हैं। तो जो मोदी जी ने जनधन योजना चलाई, जो उन्होंने उज्ज्वला योजना चलाई या तीन तलाक करवाए हैं, महिलाएं ज़्यादा वोट देंगी मोदी जी को, मुझे ऐसा ग्रहों के इससे लग रहा है।
हम्म।
और अभी जो उनकी माधा चल रही है लग्न में बैठे हुए मंगल की, मंगल अपने घर का है तो एक रुचक नाम का पंच महापुरुष योग बना रहा है।
जी।
दूसरा, भाग का स्वामी चंद्रमा मंगल के साथ है तो नीच भंग राज्य हो रहा, हो रहा है।
हम्म।
इनका विरोध बहुत हो रहा है क्योंकि चंद्रमा नीच का है लग्न में, लेकिन मंगल जो उनको ऊर्जा दे रही है उसका कोई जोर नहीं है।
हम्म।
तीसरा, जो पंडित जी ने कहा कि गोचर में, तो गोचर में आज अभी दोपहर एक घंटा पहले मंगल जो है राहु के साथ था, वो निकल करके छठे घर में आ चुका है मेष में अपनी राशि में। और छठा घर कंपटीशन का है, छठा घर शत्रु का है, और मंगल जब भी छठे घर में जाता है तो शत्रु हंता योग बनता है, यानी अपने विरोधियों को ये बहुत आराम से हराएंगे, कहीं से कोई दिक्कत नहीं आएगी।
अब यहाँ तो कुंडली में केतु भी देख रहा है, राहु भी देख रहा है, और राहु अगर आपका मजबूत है तो आप राजयोग आपको प्राप्त होना कोई रोक ही नहीं सकता है, क्योंकि ग्रहों में बलि भी होता है बहुत ज़्यादा। राहु मजबूत है, बृहस्पति मजबूत है, और छठे भाव को कोई ग्रह नहीं है और अष्टम भाव में कोई ग्रह नहीं है, द्वादश भाव में कोई ग्रह नहीं है, तो राजयोग बना देगा, निश्चित है,
और चीज़ जो हुई है इनके गोचर में, एक तो इनकी शनि की ढैया चले इससे परेशानी हुई, और ये परेशानी इनको कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ भी करवाया है।
हम्म। हम्म।
बिहार में नीतीश बाबू के साथ दो बार संबंध खराब होने के बावजूद कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ा है इनको, तो बता रहा है कि चीज़ें अंदर से कहीं ना कहीं से अनुकूल नहीं रही है। और मुझे लग रहा है कि मोदी जी किसी बहुत ही अच्छे ज्योतिषी के संपर्क में हैं।
हम्म।
अभी अशोक जी ने चर्चा की थी कि वो मेडिटेशन कर रहे हैं। इनके मंगल में केतु की अंतर्दशा 22 मार्च से शुरू हुई है। केतु अध्यात्म का मोक्ष का ग्रह है, केतु धर्म स्थानों को तीर्थ यात्रा करने का ग्रह है। और इस चुनाव प्रचार के दौरान जिस शहर में मोदी जी गए हैं, हर जगह किसी न किसी मंदिर में वो गए हैं।
इसमें दो राय नहीं है। लेकिन हम तो देख रहे हैं कि मोदी जी को मंगल भी थोड़ा सा उथल पुथल है, अब अढ़ाई मंगल भी उथल पुथल कर रहा है, राहु भी उथल पुथल कर रहा है, और केतु भी देख रहा है, सूर्य भी, सूर्य को केतु शत्रु है, सूर्य का केतु शत्रु है, राहु शत्रु है। राजयोग बनने में बनने में वृश्चिक लग्न कुंडली हमारे मोदी जी का है, तो वो कुंडली में केतु केतु भी देख रहा है उस, उस दृष्टिकोण से, तो केतु तो अध्यात्म की ओर ले ही जा, जाता है, पाप ग्रह भी है, और राहु भी पाप ग्रह है, सूर्य भी पाप ग्रह है, मंगल भी पाप ग्रह में आता है, तो ये सब पाप ग्रह में आता है।
हम्म। हम्म।
तो अब केतु की दृष्टि है राजयोग पर, सूर्य का शत्रु, सूर्य का कुर्सी है, और सूर्य उस पर डाले हुए हैं, केतु डाले हुए हैं, राहु डाले हुए हैं, तो दिक्कत उत्पन्न तो होगी ना। इसलिए थोड़ा सा मोदी जी को बहुत परेशानी उत्पन्न हो सकती है सरकार बनाने में।
तो नवग्रह सूर्य चंद्र राहु केतु शनि मंगल भारी हैं, क्या संयोग बना रहे हैं? इन संयोगों को हमारे विशेषज्ञों ने बड़े ही गहनता से परखा, जांचा, आंका और उसके बाद ये सबसे सटीक exitpoll आपके सामने रखा। हमारे साथ वही मेहमान एक बार फिर से हैं, एक बार फिर से हम उनसे आपका परिचय करा दें।
हमारे साथ प्रवीण कुमार सिंह जी हैं, जो कि बिहार के पूर्व प्रधान महालेखाकार भी रह चुके हैं, वैदिक ज्योतिष में महारत हासिल कर चुके हैं। इनसे हम बातचीत करेंगे। साथ ही कमलेश पंडित जी हैं, ज्योतिषाचार्य, और साथ ही हमारे संपादक अशोक मिश्र भी हैं। आप तीनों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले तो हम ये समझना चाहेंगे कि ये जो आंकड़े आए, जो अन्य तमाम संस्थाओं, सर्वे एजेंसियों और चैनलों से बेहतर और सटीक रहें, वो आंकड़े किस आधार पर, वो पूर्वानुमान किस आधार पर आपने लगाया था, जरा हमारे दर्शकों को समझाएं ताकि आगे हम कुछ और अगर कहें तो उसकी विश्वसनीयता और पुख्ता हो। प्रवीण जी, आपसे शुरू करते हैं।
जी नमस्ते। ये जो मुंडेन एस्ट्रोलॉजी होता है, जिसके अंतर्गत हम भूकंप, बाढ़, राजनीति देश की विदेश की देखते हैं, इसके रूल्स थोड़े अलग होते हैं। तो और इसमें कहा गया है कि आप राजनीतिक पार्टियों की कुंडली देखिए, उस पार्टी के जो प्रमुख हैं उनका देखिए, जो प्रधानमंत्री या बड़े पद के दावेदार हैं उनकी कुंडली देखिए, और राज्य की उनकी जो इकाई कब बनी थी उनका भी देखिए। देखिए बीजेपी की हुई आप देखिए तो देश की कुंडली उनकी अलग है, उड़ीसा की अलग थी, उत्तर प्रदेश की अलग थी। उड़ीसा में उतना अच्छा प्रदर्शन रहा, उत्तर प्रदेश में नहीं रहा। जब तक सभी राज्य की कुंडली नहीं हो उस पार्टी की, किसी भी पार्टी की, और उनके सारे नेताओं की सही कुंडली नहीं हो, तो यह बड़ा मुश्किल से आकलन होता। तो हमने क्या किया था कि हमारे पास कांग्रेस की कुंडली थी, मेरे पास बीजेपी की कुंडली थी और मेरे पास इंडी गठबंधन जो गठबंधन है उसकी कुंडली थी। मैंने इन तीनों को देख के कहा था कि बीजेपी की कुंडली कांग्रेस की तुलना में अभी दशाएं सशक्त है और परिणाम भी अनुकूल रहे। दो सौ तीस चालीस ही आया उनको, अपने पिछले प्रदर्शन से कम आया, लेकिन कांग्रेस की तुलना में वो काफ़ी आगे रहे।
हम्म।
इंडी गठबंधन में कुछ इनहेरेंट वीकनेस है और कुछ अच्छाई भी थी, तो वो बृहस्पति की दशम पे दृष्टि जा रही थी, उसने उनको एक बेहतर पोजीशन जरूर दिया, लेकिन वो जो है सरकार बनाने की स्थिति में नहीं आ रहे थे। मेरे पास जिन नेताओं की कुंडली थी, मैंने कंपेयर किया था कि मोदी जी की कुंडली में जो राजयोग है वो बहुत प्रबल है और बहुत स्ट्रांग है। उनकी तुलना में राहुल गांधी की कुंडली कमज़ोर थी, केजरीवाल साहब की कुंडली कमज़ोर थी, नवीन पटनायक की कुंडली कमज़ोर थी और ममता जी की कुंडली अच्छी थी, लेकिन वो एक लिमिटेड उनका स्कोप था और नहीं था। तो मुझे ये लग गया था, स्पष्ट था कि बनेंगे तो मोदी जी ही, लेकिन मैंने ये भी बताया था कुछ इनहेरेंट वीकनेस है, जितने वो आश्वस्त दिख रहे हैं उतना होगा नहीं।
हम्म। चलिए कमलेश जी, आपका भी आधार जान लेते हैं।
देखिए, मैं, मैं दर्शक गणों को नमस्कार करता हूँ। एक बात ऐसा है कि इसमें मैंने मोदी जी का जो सरकार बनाने में कहाँ दिक्कत हो रही है, कहाँ परेशानी हो रही है, ग्रहों का चाल कहाँ कहाँ उनको लेके जा रहा है और क्या परेशानियाँ दे रहा है, तो राहु जो इनका है मीन मीन लग्न को देख रहा है और केंद्र में इनकी जन्म जो हुआ है वृश्चिक लग्न में हुआ है और वृश्चिक लग्न में पहले से ही सूर्य और मंगल विद्यमान है।
और सूर्य और मंगल विद्यमान, लेकिन अभी क्या हो गया है कि सूर्य सतवें भाव को देख रहा है, और सतवें भाव को देखना मतलब कि सत्ता पकड़ से बाहर रहेगी। अभी तो दो महीना ये सरकार बना लेंगे, क्योंकि अभी मंगल जो है छठे घर को देखेगा और छठे घर को मंगल देगा तो सरकार तो बनेगी, लेकिन अगस्त जब वही अगस्त आएगा तो मिथुन जो है, मिथुन लग्न में जो गुरु और शुक्र जो है उसमें बगल और अष्टम भाव में मिथुन मिथुन लग्न हो रहा है, जिसके वजह से सरकार गिरने का डर बना रहेगा, क्योंकि अस्थाई सरकार ये राहु इनको अस्थिर से रहने नहीं देगा, इनको हमेशा कुछ ना कुछ परेशानियां उत्पन्न करते रहेगा, जिसके वजह से वो सरकार बनाने में नाकामयाब हो जाएंगे।
हम्म।
क्योंकि फिर फिर ऐसा होगा कि स्थिति सरकार गिरने की स्थिति में हो जाएगी अगस्त के, अगस्त में, क्योंकि उथल पुथल मचेगी राजनीति, क्योंकि राहु जो है ना और बुध जो है वो और शुक्र जो है ये मतलब कि इनका शत्रु बना हुआ है ग्रहों में, इनकी कुंडली के हिसाब से, क्योंकि मंगल का शत्रु हो गया, मंगल का शत्रु इसमें बुध है, शुक्र है, ये सब मंगल का मतलब शत्रु है जो इनको सुख में, समृद्धि में शांति भंग करेगा। और दूसरी बात है कि चंद्रमा अभी तो भाग्य स्थान को देखेगा, इसलिए अभी राजयोग इनका बन रहा है, छठे भाव को मंगल देख रहा है, इसलिए विजय तो भी प्राप्त हो जाएगा अब इनको सरकार बनाने में, लेकिन फिर आगे चल करके फिर इनको दिक्कत उत्पन्न होगी।
चलिए, तमाम परिस्थितियां भी उसी ओर इशारा कर रही है। इससे पहले कि हम अशोक जी के पास जाएं, एक और सवाल है जो हम चाहेंगे जनता के मन में वो भी स्पष्ट हो जाए। प्रवीण जी, जब हम किसी व्यक्ति विशेष की बात करते हैं और उसका निर्णय करोड़ों की आबादी पर निर्भर होता है, तो क्या ये ग्रह नक्षत्र, ये जो दशा बनती है, वो उतनी बड़ी आबादी को एक साथ प्रभावित कर सकती है?
देखिए, मुंडेन एस्ट्रोलॉजी का जो रूल्स है, मैंने आपको कहा था कि वो अलग होते हैं, इसीलिए हर एक देश की अलग कुंडली बनती है, हर एक राज्य की अलग कुंडली बनती है। वराह मिहिर ने अपनी पुस्तक में बृहद संहिता में भारत के उस वक्त के जो राज्य थे उनकी अलग अलग क्या लग्न है ये भी बताया था, क्योंकि इसका प्रभाव अलग होता है और व्यक्ति की कुंडली पे ग्रहण का दोष नहीं लगता है, लेकिन देश की कुंडली पे, राज्य कुंडली पे ग्रहण का भी दोष लगता है। और हाल के चुनाव के दरमियान सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण दोनों पड़े थे, तो इसका भी दूरगामी प्रभाव पड़ता है मुंडेन एस्ट्रोलॉजी में, जिसका सूक्ष्म अध्ययन करना बड़े बड़े ज्योतिषियों के बीच के बस की बात है। हम लोग को सिर्फ पढ़ाया गया था बीस पच्चीस साल पहले, डेली इसमें हम लोग उसको यूज़ नहीं कर पाते हैं, वो भी देखना जरूरी होता है।
चलिए, तो ये महत्वपूर्ण है। और ब्रेक पर जाने से पहले अपने दर्शकों को बताते हैं कि आगे सरकार के सामने एक बड़ी चुनौती है, इसकी भविष्यवाणी, इसका अनुमान आचार्य कमलेश पंडित जी ने लगाते हुए ये साफ तौर पर कहा है कि अभी तो सरकार बन जाएगी, लेकिन अगस्त के बाद उथल-पुथल की स्थिति भी बन सकती है। तो हम संपादक अशोक जी के पास चलेंगे। नवग्रह, बारह राशियां, सत्ताईस नक्षत्र वाला kashish news का exitpoll सबसे सटीक रहा। सीधे संपादक अशोक जी के पास चलते हैं और उनसे जानते हैं। अशोक जी, पहले की बात हमने की है, जो भारतीय वैज्ञानिक पद्धति है गणना की, भविष्य की संभावनाओं को तलाशने की, उसके आधार पर हमने भविष्य की संभावनाएं तलाशी और हमारी संभावना सबसे सटीक साबित हुई है, उस पर क्या कहेंगे और जो अभी बातचीत चल रही है उस पर भी आपकी प्रतिक्रिया।
बिल्कुल दीपक, जब एक जून को मतदान की प्रक्रिया समाप्त हो गई थी तो देश के सभी बड़े चैनल या यूँ कह लीजिए कि जितने भी छोटे और बड़े मीडिया घराने थे उन लोगों ने Exitpoll दिखाया था। हम लोगों ने भी Exitpoll दिखाया था और इसका मुख्य उद्देश्य यही था। हालांकि हमारी टीम सातों चरण के चुनाव में चप्पे चप्पे पर थी, हम पल पल की रिपोर्ट हमने दी थी। ग्राउंड जीरो से हमें जो फीडबैक मिला था उसके मुताबिक हम लोग पूरी तरह से आश्वस्त थे कि क्या होने वाला है। लेकिन इसके बावजूद भी हमने Exitpoll में ग्रह नक्षत्र को दिखाया। चूँकि जनता जनार्दन ने अपना वोट दे दिया था और जो मीडिया घराने थे वो लोग दावा कर रहे थे कि जो परिणाम आएंगे, चुनाव परिणाम आएंगे, उसमें दावा किए गए थे कि मोदी जी ने जो 400 पार का नारा दिया है वो ज़मीन पर दिख रहा है। और कहीं भी किसी मीडिया हाउस ने ये नहीं कहा था कि मोदी जी को बहुत बड़ा झटका लग सकता है और वो 300 के पार भी नहीं जाएंगे। वैसी परिस्थिति में हमारे चैनल ने, हम लोगों ने निर्णय लिया कि क्या मोदी जी के साथ जनता है तो क्या ग्रह नक्षत्र भी उनके साथ हैं, और इसीलिए हमने इसके दो कहिए विशेषज्ञ को आमंत्रित किया था और इन लोगों ने हमारे आमंत्रण को स्वीकार भी किया। और ठीक 1 जून को 6 बजे से लेके 7 बजे तक हम लोगों ने इस पर चर्चा की थी। आज जब पूरा Exitpoll कहिए उसकी पोल खुल चुकी है और अब सरकार बनाने की बारी है, तो फिर चूंकि अब गठबंधन की सरकार बननी है, पिछले 10 वर्षों से नरेंद्र मोदी जब सरकार चला रहे थे तो उसमें बीजेपी की स्थिति काफ़ी मजबूत थी और सरकार पूर्ण बहुमत की थी उनकी। इस बार उन्हें गठबंधन की ज़रूरत पड़ी है और गठबंधन में बिहार की भी महत्वपूर्ण भूमिका हो गई है। वैसी परिस्थिति में हमें लगा कि क्या एक तो हमारा जो Exitpoll था, जैसा कि हम अपने दर्शकों को दिखा रहे हैं कि वो एग्जैक्ट पोल था, हम दावे के साथ कह सकते हैं कि भले ही हमने छोटा सा प्रयास किया, लेकिन ये अंधेरे में दीप जलाने जैसा है कि घनघोर अंधेरे में भी हमने वह दिखाने की कोशिश की, दर्शकों को समझाने की कोशिश की कि अगर आप मेहनत करते हैं तो मेहनत में आपके कर्म के साथ साथ आपका भाग्य भी अगर साथ देगा तभी आप मुकाम तक जा सकते हैं। मोदी जी ने जितनी सभाएं की, जितना मेहनत किया, जनता जनार्दन ने वोट दिया, लेकिन क्या मोदी जी का भाग्य फिर से प्रधानमंत्री की कुर्सी तक पहुंचा सकता है? इसी पर हम लोगों ने चर्चा की थी और उसमें दो विशेषज्ञों ने ग्रह नक्षत्र के समय को देखते हुए ये कहा था, दावा किया था कि ये मोदी जी के पार्टी की एनडीए गठबंधन की सीट घटेगी और जो सरकार होगी वो गठबंधन की सरकार होगी। पूरी विस्तृत रिपोर्ट हमने उस दिन दिखाई थी, आज भी हमने उसकी एक झांकी दिखाई है। अभी जो रिपोर्ट आई है, चूँकि अब गठबंधन की सरकार बनने का मुहूर्त शुरू हो गया है, कल बैठक हुई थी एनडीए गठबंधन की, सभी दलों ने लिख करके दे दिया है और लगभग दो सौ तिरानवे सीट गठबंधन के पास है, यानी कि एनडीए गठबंधन के पास है, और सभी दलों ने, चौदह दलों के प्रतिनिधियों ने लिख करके दे दिया कि वो नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में सरकार बनाना चाहते हैं। अब इसकी आधिकारिक घोषणा नहीं हुई है, लेकिन ये जानकारी मिल रही है कि 9 जून को शाम के सात बजे नरेंद्र मोदी शपथ ले सकते हैं। कल jdu की सुबह साढ़े नौ बजे से बैठक है और इसके बाद एनडीए गठबंधन की बैठक, संसदीय दल की बैठक होगी और जिसमें नरेंद्र मोदी को नेता चुने जाने की संभावना है। इसीलिए फिर हम आज बैठे हैं कि हमारा exitpoll एग्जैक्ट पोल साबित हुआ है और हम फिर इन विशेषज्ञों को, उन्हीं दो विशेषज्ञों को हमने आमंत्रित किया है यह जताने के लिए, यह दर्शकों को बताने के लिए कि उस दिन की भविष्यवाणी सटीक हुई है। अब हम आगे बताने के लिए जा रहे हैं कि क्या नरेंद्र मोदी अगर प्रधानमंत्री पद की शपथ लेते हैं तो वो शपथ कब लेंगे, कब लेने की संभावना है, क्या ये सरकार टिकाऊ होगी, क्या नरेंद्र मोदी का स्टार इतना मजबूत है कि गठबंधन की सरकार वो पूरी तरह से सफल रूप से चला पाएंगे। इन सारी बातों पर हम ये चर्चा के लिए बैठे हैं और इसके पीछे मुख्य उद्देश्य यही है कि जनमत का फैसला आ चुका है, लेकिन ग्रह नक्षत्र का फैसला क्या है, इसके लिए ये दोनों विशेषज्ञ अपनी बात बता रहे हैं और हम अपने दर्शकों को इसीलिए आज फिर अपनी ओर हमने आकर्षित किया है कि आप हमारे exitpoll को देखिए और आगे आगे क्या होने वाला है ये भी हम बता रहे हैं।
चलिए, तो हम
जी।
चलिए, तो आगे क्या होने वाला है, आचार्य कमलेश पंडित जी ने एक इशारा तो कर दिया है, लेकिन अशोक जी आपने शपथ ग्रहण को लेकर जो कयासों के बाजार गर्म है कि फला तारीख को फला समय पर लिया जाएगा, तो उस पर भी हम थोड़ी स्थिति स्पष्ट कर लेना चाहेंगे दोनों मेहमानों से कि सबसे सटीक और सबसे प्रभावशाली समय कौन सा निकल रहा है जिसकी संभावना सबसे प्रबल होगी, क्योंकि अभी सब कयास ही लगाए जा रहे हैं। कमलेश जी आपसे शुरू करते हैं,
हाँ, तो मैं बताना चाहेंगे kashish news को कि अगर तृतीया तिथि ज्येष्ठ शुक्ल पक्ष तृतीया तिथि के दिन पुनर्वसु नक्षत्र हो रहा है और पुनर्वसु नक्षत्र जो है भगवान राम का जन्म जन्म नक्षत्र माना गया है, तो इस दिन भगवान का जन्म हुआ था, तो जन्म के दिन और अंक भी बढ़िया है। दूसरी बात कि चंद्रमा साथ में है, तो चंद्रमा तो राजयोग सम्मान इज्जत प्रतिष्ठा देते हैं। छठे भाव में मंगल है, एकादश भाव में राहु है, तो शपथ ग्रहण में कोई दिक्कत तो नहीं होगी।
अंग्रेजी कैलेंडर के हिसाब से क्या आएगा?
अंग्रेजी कैलेंडर के हिसाब से आपको तारीख बता दें आपको कि तारीख आपको हो जाएगा करीब करीब
जी जी, सबसे बेहतर, सबसे संभावना जो तारीख की है।
नौ नौ जून होगा, नौ तारीख को। नौ अंक जो है मंगल का अंक है और बृहस्पति भी इसको इसको साथ देता है, तो बृहस्पति और मंगल दोनों अंक में अच्छा रहता है।
हम्म हम्म
तो नौ अंक मोदी जी के लिए मतलब कि लाभप्रद होगा। अगर वो अगर 10 बजे से साढ़े बारह बजे के बीच में अगर शपथ ग्रहण करते हैं तो उस समय अभिजीत मुहूर्त भी चल रहा है, सिंह लग्न भी चल रहा है, क्योंकि स्थिर लग्न में कोई भी पूजा पाठ वगैरह, यज्ञ उपनेत या कोई भी संस्कार अगर आप करते हैं उसमें आपको सफलता मिलेगी मिलेगी, इसमें कहना नहीं है।
हम्म हम्म जी चलिए, लेकिन परिस्थितियां कुछ ऐसी है कि बैठकों का लंबा दौर भी चल सकता है। ऐसे में प्रवीण जी, आप क्या संभावना देख रहे हैं शपथ ग्रहण के लिए शुभ मुहूर्त का?
देखिए, जो मुहूर्त के लिए रूल्स दिए गए एस्ट्रोलॉजी में, उसमें स्थिर लग्न का चुनना, जय तिथि हो यानी तृतीया हो या अष्टमी हो, उस तरह की तिथि का होना, नक्षत्र बढ़िया हो, उनके चौथे छठे घर में, आठवें घर में और बारहवें घर में, ये कुंडली के तीन खराब घर होते हैं, वहाँ पर न चंद्रमा हो और न पाप ग्रह हो। इस कुछ इस तरह के रूल्स को यदि आप फॉलो करते हैं तो एक स्थिर सरकार तमाम विपरीत परिस्थितियों के बावजूद दिया जा सकता है, इसकी संभावना से हम इनकार नहीं कर सकते। पहले जो न्यूज़ आ रहा था कि आठ तारीख को होगा, वो शनिवार का दिन शुभ नहीं था और चंद्रमा राहु के नक्षत्र में, अद्रा नक्षत्र में आ रहा था, जो तीक्ष्ण नक्षत्र होता है, तो उसमें दिक्कत होती। अब जो न्यूज़ अभी अशोक जी ने बताया कि नहीं, अब वो नौ तारीख को होने वाला है, तो तिथि बदल जा रही है, तृतीया हो जा रहा है, जो कि शुभ होगा और संभवतः शाम का समय रख रहे हैं, जबकि वृश्चिक लग्न जो कि स्थिर लग्न माना जाएगा। तो मेरे हिसाब से अब बेहतर स्थिति दिख रही है मुझे। यदि उस समय ये होता है तो निश्चित रूप से सरकार चलेगी। देखिए, एक मंथरा ने भगवान राम को वनवास भेज दिया, एक शकुनी ने महाभारत करवा दिया, और यहाँ राजनीति के 28 ऐसे लोग इनके विरुद्ध खड़े हैं, एक चक्रव्यूह सा बनाया हुआ है। लेकिन मंगल जो है उनके लग्न का स्वामी और जो रोचक योग है, पीछे भी ये तमाम विपरीत परिस्थितियों से निकल कर आए हैं और फिर से आएंगे, ये मेरा मानना है राजनीतिक रूप से ग्रहों की स्थिति से।
चलिए, वैसे तो 27 नक्षत्र होते हैं, लेकिन यहाँ 28 सहयोगी हैं एनडीए में, और उन सहयोगियों में कभी भी किसी भी विषय को लेकर खटपट बन सकती है, जिसकी संभावना आचार्य कमलेश जी ने पहले ही जता दी है कि अगस्त में कुछ बड़ा संभव है और कुछ बड़ी बाधा सरकार के समक्ष दिख रही है। अशोक जी, उसे हम राजनीति की भाषा में आम दर्शकों के लिए किस तरह से समझें?
देखिए, ये जो गठबंधन की सरकार है बनने जा रही है दीपक, इस गठबंधन की सरकार में अगर सच पूछिए तो तीन से चार दलों की ही महत्वपूर्ण भूमिका है। बीजेपी को अकेले 240 सीटें हैं। अगर टीडीपी की अगर बात करें तो 16 सीटें टीडीपी के पास हैं, 12 सीटें jdu के पास हैं, तो दो सौ अड़सठ का आंकड़ा यही हो जाता है।
जी,
पाँच सीटें हैं लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास, तो दो सौ तिहत्तर, बिल्कुल मोदी के हनुमान, तो इनको लेकर के ही दो सौ तिहत्तर का आंकड़ा पूरा हो जा सकता है।
मोदी के हनुमान की। जी
और ये सभी पार्टनर पहले भी एनडीए में रह चुके हैं।
जी।
अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार में भी टीडीपी ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी और लोकसभा अध्यक्ष उनका रहा था और पूरे पाँच वर्षों तक वो सरकार चली थी। तो ये आंकड़े ये साबित करते हैं कि एनडीए को अपने जो पुराने भरोसेमंद सहयोगी हैं उसी की बदौलत उनकी सरकार चल सकती है।
बिल्कुल अशोक जी, पुराने भरोसेमंद सहयोगियों पर कितना भरोसा कर सकते हैं? ग्रह नक्षत्र इसके बारे में क्या बोल रहे हैं? एक बार फिर अपने मेहमानों के पास चलेंगे, लेकिन गठबंधन की गांठ कितनी मजबूत रहेगी, क्या कह रहे हैं ग्रह नक्षत्र? प्रवीण जी आपसे शुरू करते हैं।
देखिए, जो indiaalliance की कुंडली मेरे पास है, इनका गठन हुआ था 18 जुलाई 2023 को और लग्न आ रहा है वृश्चिक।
हम्म।
उनके भाग्य स्थान का स्वामी और कर्म स्थान का स्वामी भाग्य स्थान में ही है और ये इसके चलते इनका परिणाम जो है बेहतर हुआ है। लेकिन महादशा आ रही है शनि की, जो बकरी है, और शनि फिर से बकरी होने जा रहा है 30 जून को, तीन महीने के आसपास के उस समय होता है। और जब बकरी ग्रह लग्न में हो और फिर से गोचर में बकरी हो, वो समय सही नहीं होता है। तो गठबंधन में खुद तीन चार महीने के बाद कुछ फूट पड़ने की संभावना से इनकार नहीं कर सकते।
ये indiaalliance की आप बात कर रहे हैं, एनडीए की?
indiaalliance की मैं बात कर रहा हूँ, एनडीए की कुंडली मेरे पास नहीं है।
जी जी।
हाँ, उनकी पार्टियों की कुंडली है, एनडीए की नहीं है।
हम्म। तो उनकी गांठें कितनी मजबूत होगी, कोई कयास लगा सकते हैं?
देखिए, उनकी गांठें कितनी मजबूत होगी उसमें चूंकि खटपट खटपट पीछे रहा है, नीतीश बाबू के साथ भी रहा है, बावजूद ये चले हैं।
हम्म।
और जैसा अशोक बाबू ने बताया कि पीछे इनका पाँच साल चला है और मोदी जी की जो दशा है ठीक है, थोड़ा भी कमज़ोर जरूर हुआ है, लेकिन वो फिर से वापस आएंगे, रिबाउंड करेंगे, चूँकि वो लग्न बहुत मजबूत होता है और वो बहुत ही एक लौह पुरुष आप उनको कह सकते हैं राजनीति के, वो वापस आएंगे, संभाल लेंगे।
हम्म।
कठिनाई जरूर है, बहुत है।
चलिए कमलेश जी से दोनों गठबंधनों की, पहले एनडीए की जान लेते हैं, गांठें कितनी मजबूत।
एनडीए में देखिए ऐसा है ना कि मोदी जी को सबसे बड़ा चीज है कि मंगल के महादशा जब चलता है ना तो उसमें बहुत परेशानी उत्पन्न होती है और मंगल की महादशा बहुत ही खराब स्थिति में मोदी जी का है और उसमें ग्रह कुछ कर नहीं सकते हैं कि मंगल की महादशा बहुत परेशान करता है।
हम्म।
भले आपका मंगल केंद्र में हो ठीक है, अगर एकादश भाव में है, लाभ स्थान में है या छठे भाव में है या आपके तृतीय भाव में है तो उसमें दिक्कत उत्पन्न होती है।
कमलेश जी बीच में टोकने के लिए माफी, लेकिन जैसा प्रवीण जी कह रहे हैं कि जुलाई अगस्त, जून के बाद जुलाई अगस्त में indiaalliance की ग्रह दशा भी खराब होने वाली है, वहां उनकी भूमिका भी कमजोर दिखेगी और इधर नरेंद्र मोदी की, तो क्या वो कुछ बैलेंस बन सकता है?
तो हाँ, नहीं नहीं, खराब नहीं होगी। हम उन हम उसमें देखिए क्या है कि मैं नरेंद्र राहुल गांधी जी का और अखिलेश यादव जी का, ये दोनों आदमी कुंडली जो है ना वो राजयोग बता रहा है।
हम्म। हम्म।
तो शनि का महादशा चल रहा है, शनि बकरी होंगे लेकिन शनि सहायता करेंगे राहुल गांधी को, क्योंकि राजयोग उनका भी बन रहा है, हो सकता है राजा बना दें, क्योंकि कलयुग है, कलयुग में शनि की महत्ता बहुत ज़्यादा ज़्यादा है, क्योंकि जनता की सेवा करने वाले को शनि महाराज बहुत सहायता करते हैं, बहुत मदद करते हैं, उपकार करने वाले को, सहायता करने वाले को, दान करने वाले को, भोजन कराने वाले को शनि महाराज बहुत ही सहायता करते हैं, गरीबों को दया करने वाले को।
अच्छा। हम्म। हम्म।
तो ये सेवा कर रहे हैं। तो हमारा जहाँ तक अपना अनुभव है कुंडली के हिसाब से, उनकी कुंडली को सही सही सटीक हमको मालूम नहीं है, लेकिन पतरा के हिसाब से मैं एक ये देख रहा हूँ कि सरकार जो है तीन महीना से ज़्यादा नहीं चलेगी।
चलिए, सत्र हंगामेदार होने वाला है, इसका इशारा तो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करके राहुल गांधी और उनके सहयोगियों ने कर दिया है और एक गंभीर मुद्दा उठाया एक बार फिर से जेपीसी, जो तब उठा था जब राफेल की खरीदारी हुई थी और वो मुद्दे से पिछले सरकार ने काफी परेशानियों का सामना किया था। अशोक जी के पास चलते हैं। अशोक जी, जो हमारे मेहमान अनुमान लगा रहे हैं ग्रह नक्षत्रों को देखकर, परिस्थितियां उसी ओर ले जाती दिख रही है सरकार को।
देखिए दीपक, इन दोनों जो एक्सपर्ट हैं, इन्होंने जो अपनी मंशा जाहिर की है, स्वाभाविक भी है। इस बार जो आंकड़ों का खेल है, उस आंकड़ों के खेल में लोकसभा की तस्वीर इस बार बदली रहेगी। विपक्ष काफ़ी मजबूत स्थिति में है, तो सरकार तो मोदी जी चला लेंगे, सरकार में मान लीजिए बहुमत भी है उनके पास, लेकिन सदन चलाने में तो कठिनाई होगी, इस, इससे भला कौन इनकार कर सकता है।
हम्म।
और महालेखाकार रहे हैं, प्रधान महालेखाकार रहे हैं प्रवीण जी, तो आप जान लीजिए कि जो रिपोर्ट आती है सदन में, महालेखाकार की जो रिपोर्ट आती है उस पर सदन में भी चर्चा होती है और हंगामा होता है। जो जेपीसीसी की रिपोर्ट आपने बताई वो भी उसी तरह की रिपोर्ट थी। तो सदन में निश्चित रूप से विपक्ष की हैसियत बढ़ी है, एनडीए सरकार की हैसियत घटी है, मोदी जी कमजोर हुए, ये तो साफ है, ये तो जनता जनार्दन का फैसला है, इससे भला कौन इनकार कर सकता है।
जी।
अब वह सत्ता परिवर्तन के लिए काफी, मतलब एक तरह से कहिए कि विपक्ष के पास इतनी मजबूत स्थिति है कि क्या सरकार को वो बाध्य कर सकती है कि सरकार इस्तीफा दे, या विपक्ष कोई ऐसा मुद्दा उठा सकता है जो सत्ता पक्ष के यानी कि एनडीए के सहयोगी खेमे के भी लोग उनके साथ आ सकते हैं। इसके लिए तो मानसून सत्र का इंतजार करना पड़ेगा।
हम्म।
लेकिन दो चीजें साफ हैं, मोदी जी की राहु और केतु या जो भी लग्न कहिए वो कितना भी मजबूत हो, लेकिन मोदी जी कमजोर हुए हैं, राजनीतिक रूप से वो कमजोर हुए हैं, जनता ने उनको कमजोर कर दिया।
हम्म।
ग्रह नक्षत्र अगर मोदी जी को टिकाए हुए, लेकिन जनता ने तो उनको कमजोर कर दिया। दूसरी तरफ राहुल गांधी कितने भी कमजोर हैं तो राहुल गांधी की हैसियत बढ़ी है, गठबंधन की ताकत बढ़ी है। तो अगर पांडे जी कहते हैं कि अखिलेश और राहुल की हैसियत बढ़ी है, उनमें राजयोग है, तो राजयोग तो साफ दिख रही है। दो बातें यहाँ पे स्पष्ट हैं कि अब मोदी जी को अगर सरकार चलानी है तो गठबंधन के सहयोगियों को तो साथ लेना ही पड़ेगा। कुछ ऐसे भी जो फैसला उन्होंने लिया है या कुछ ऐसे भी निर्णय जो उन्होंने लिया है जिसको जो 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 हाँ, जिसको लेकर के उनके राजनीतिक विरोधियों ने उनकी घेरेबंदी की है, उस पर भी अब मोदी जी को ध्यान कर, करना पड़ेगा।
कुछ जो ड्यूज भी हैं चुनाव के दौरान जिसकी घोषणा करते थे। हम्म।
आप आप देख लीजिए महाभारत में प्रवीण जी फिर विस्तृत रूप से बताएंगे। अभिमन्यु के पास पूरी ताकत थी, अभिमन्यु मतलब पूरा आप कह सकते हैं कि घेरेबंदी को तोड़ने में वो सक्षम थे, लेकिन एक जगह पे जहां उनको ज्ञान नहीं था या उनको एक तरह से कहिए कि दुश्मनों ने इस तरह से घेर रखा था कि वो चक्रव्यूह को नहीं भेद पाए। मोदी जी के साथ भी अब ये स्थिति आ गई है।
एक एक चीज और कहना कुछ चाहेंगे हम आपसे।
बिल्कुल बिल्कुल बोलिए
जी।
हम कहना चाह रहे थे कि सेनापति कमजोर पड़ जाएगा किसी सेना का, मान मान लेते हैं कि यहाँ यहाँ तीन गो सेना है, स्थल सेना, वायु सेना और जल सेना, और तीनों सेना अगर मान लेते हैं खराब हो जाएगा तो देश में तो अराजकता बढ़ जाएगी, लूटपाट मच जाएगी, आतंकवादी हमला करेंगे। तो उसी प्रकार से मोदी जी को क्या हो गया कि मंगल बहुत ही कमजोर पड़ गया, जो कि जनता को अपने प्रति आकर्षित नहीं कर पा रहे हैं।
हम्म।
मंगल उनको हमेशा उथल पुथल कर रहा है, अभी करेगा ही। मंगल भले है लेकिन महादशा राहु के साथ मंगल है तो अंगारक जो इनका बनते जाएगा।
प्रवीण जी, क्या
देखिए मैं बता देता हूँ, एक ही ग्रह,
मतलब अंगारों पर चलना होगा मोदी को अब आगे।
एक ही ग्रह यदि एक शुभ घर के स्वामी है और एक खराब घर के स्वामी है तो ग्रह को अपने दोनों घर का रिजल्ट देना है।
हम्म। हम्म।
मोदी जी का मंगल पिछले 25 सालों से उनको शीर्ष पर रखा हुआ है, लग्न का स्वामी लग्न में होने के चलते, रुचक योग में होने के चलते, लेकिन वही मंगल उनके छठे घर के जहाँ पर डिस्प्यूट, दुश्मनी, बीमारी का होता है, विरोध का होता है, उसका भी स्वामी है और गोचर में अभी वहाँ भी गया है। तो ये इनको उस घर का रिजल्ट भी झेलना है और झेल गए हैं, लेकिन वो फिर से बाहर निकलेंगे तो रुचक योग इनको बाहर निकालेगा ही।
अब देखिए सर, अब कहना चाहेंगे, अगर केंद्र में मंगल बैठे हुए, उनके लग्न में अगर मंगल है तो मंगल तो लग्न में, अगर लग्न में मंगल है, चतुर्थ भाव में मंगल है, अष्टम भाव में मंगल है, सप्तम भाव में मंगल है, द्वादश भाव में मंगल है, तो अस्थिरता पैदा करती है सर।
जी बिल्कुल।
ज्योतिष एक चीज को कहता है, एक चीज को बड़े बड़े विद्वान भी इस मत को माने हैं कि अगर मंगल अगर केंद्र में लग्न में है तो वो आपको शांति से नहीं बैठने देगा। ऐसा हमारा ज्योतिष कहता है, हम नहीं कह रहे हैं, हमारा शास्त्र कह रहा है, पुराण कह रहा है, ज्योतिष का जो पुराण बना भृगु संहिता कह रहा है।
नहीं, प्रवीण जी भी वही कह रहे हैं, लेकिन वो एक संभावना भी व्यक्त कर रहे हैं कि आगे बेहतर समय हो सकता है।
नहीं, आगे बेहतर समय कहाँ से होगा, क्योंकि सेनापति ही हमारा गड़बड़ है, सेनापति ही मंगल है, मंगल सेनापति का दर्जा दिया गया उसको देवताओं का, तो सेनापति ही कमजोर पड़ जाएगा तो जनता, अगर आपका मंगल कमजोर हो जाएगा आपका किसी से संबंध अच्छा नहीं रहेगा।
हम्म।
ये लिख लिख लीजिए।
हम्म। अपनों से भी
नहीं, अपनों से भी नहीं,
मैं बड़ी मैं बड़ी
जी।
कुटुंब, मित्र,
विनम्रता के
प्रवीण
भाई बंधु, किसी
साथ मैं
जी की सुन लेते हैं।
से नहीं।
बड़ी विनम्रता के साथ पंडित जी से डिफर कर रहा हूँ।
हम्म।
लग्न का मंगल, लाल किताब भी आप पढ़िए, अति ऊर्जावान बनाता है और उस आदमी ने 25 सालों से एक दिन की छुट्टी नहीं ली है। 18 घंटे रोज हमारे प्रधानमंत्री काम करते हैं तो उनका मंगल कहीं से भी खराब नहीं है। हाँ, छठे का रिजल्ट अभी मिला है, गोचर में भी हो गया है, लेकिन मैंने कहा था उस दिन भी शत्रुहंता योग हो गया, निकल के आए वही, तो मंगल उनके लिए हमेशा शुभ है और मंगल ही होगा।
यानी कि जो झटका लगना था लग गया, वो ये ये बड़ी बात है कि नरेंद्र मोदी जी को जो झटका लगना था वो लग गया, लेकिन प्रवीण जी, मीडिया में इस तरह की खबरें आ रही हैं, ये इस तरह की बातें आ रही हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बारे में कि हो सकता है, हो सकता है, मैं इसलिए कह रहा हूँ कि जो परिस्थितियाँ बन रही हैं उस परिस्थितियों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फिर से प्रधानमंत्री बन पाएंगे, इसके क्या आपको क्या लगता है कि एक आरएसएस का खेमा जो है या फिर जो उनके पार्टी के अंदर के जो लोग हैं या उनके गठबंधन के जो लोग हैं, क्या इस तरह की बातें भी रख सकते हैं क्या कि प्रधानमंत्री का चेहरा कोई दूसरा हो?
वो लग गया, बार बार नहीं लगेगा, वो लग गया।
क्या लगता है आपको?
देखिए, मैंने उस दिन भी कहा था, मैंने आरएसएस की कुंडली के ग्रह दशा को भी मोदी जी की कुंडली में देखा था और वो इनके इसको सहयोग मिला। इनफैक्ट इस बार मोदी जी के जीत मीडिया में तो कुछ यह है कि आरएसएस ने सहयोग नहीं किया, वास्तविकता यह है कि आरएसएस के कैडर नहीं होते तो शायद ये सरकार नहीं बना पाते। तो आरएसएस का सपोर्ट मिला है और मिलता रहेगा। आरएसएस के लिए मोदी जी इंपॉर्टेंट नहीं है, राष्ट्र इंपॉर्टेंट है। एक कमिटेड संस्था रही है, पिछले लगभग सौ साल की संस्था है वो, और वो अंदर की चीज़ों को सुलझा लेंगे, मोदी जी को कमज़ोर कभी नहीं होने देंगे।
लेकिन एक बात है सर कि जहाँ तक हम ये देख रहे हैं कि केतु जो है इनका, केतु तो केतु और राहु जो इनका मंगल जो है भूमिका जो निभा रहा है, जो इनका तीन गो ती, तीन अंक तो बृहस्पति का भी आ जाता है, मिथुन लग्न की बनती है, तो नीतीश कुमार का मिथुन लग्न की कुंडली बनती है और मिथुन लग्न तीन अंक है। ये तीन अंक से कुंडली यही बता रहा है कि इनसे गड़बड़ हो सकता है। तीन को इनका गठबंधन जो है, जो शनि राहु केतु, ये तीनों गड़बड़ाएंगे, क्योंकि एक एक है इनको हैदराबाद के हैं, टीडीपी के हैं, तेलुगु देशम पार्टी के चंद्रबाबू नायडू जी हैं, एक बिहार के हैं नीतीश कुमार जी हैं और चिराग पासवान जी हैं। तो ये तीनों आदमी अगर ये हटते हैं गठबंधन से तो चिराग पासवान भी हटेंगे, निश्चित है, क्योंकि ऐसा लग रहा है हमको अपने मतलब कि लोग कुंडली अध्ययन करने के बाद हमको यही लग रहा है। क्योंकि
कमलेश जी, एक निवारण की व्यवस्था भी तो होती है ग्रहों के दोष के।
हाँ, ग्रहों का दोष है, अगर निवारण होता है कि अगर आपका ग्रह खराब है तो आपको ग्रह बन मित्र बन के आ जाएगा, भाई बन के आ जाएगा, परिवार बन के, धन बन के, क्या परेशान रहिएगा।
हम्म।
ग्रह ऐसा चलता है, जान लीजिए। तो ग्रह जो है ना वो इनको सताएगा। अभी छः महीना इनको उथल पुथल मतलब कि होते रहेगा।
हाँ, वो वो है, उथल पुथल है, लेकिन वो आएंगे।
छः महीना उथल पुथल है और छः
चलिए, तो एक चीज पर दोनों विशेषज्ञ सहमत है कि अगले छह महीने मोदी सरकार के तीसरे कार्यकाल के लिए मुश्किल भरे समय हो सकते हैं। अशोक जी, किस तरह से देख रहे हैं इसे?
बिल्कुल, हमने पहले ही कहा कि जनता का जो फैसला आया है, हम बार बार बोल रहे हैं इस जनता के फैसले के बाद कि जनता ने जो तराजू रखा है उसको इस बार संतुलित करके रखा है। आप ये समझ लीजिए कि आंकड़ों के खेल में बस इतनी दूरी है कि एक सरकार चला सकते हैं, दूसरा सदन में सरकार को घेर सकते हैं।
किसी को भी जनता ने इतना बहुमत नहीं दिया है कि वो अपने मन के अनुरूप काम कर सकें। वैसी परिस्थिति में अगर विपक्ष भी ताकतवर है तो विपक्ष के पास इतनी ताकत नहीं है कि वो सरकार को गिरा दे, और सत्ता पक्ष के पास इतनी ताकत नहीं है कि वो विपक्ष को विरोधी दल का नेता का दर्जा न दे, सदन में उसकी खिल्ली उड़ाए, आराम से दो तिहाई बहुमत से अपना बिल पास कर ले। तो ये जो इस बार का की जो तस्वीर है सदन की, वो काफ़ी रोचक है। और एक बात आप कह सकते हैं कि जब ग्रह नक्षत्र का ही कह लीजिए, जनता का फैसला है तो उसी के अनुरूप है कि ताकतवर लोगों को भी, या बड़े से बड़े ताकतवर लोगों को कहिए कि या नेताओं को कहिए, जब जनता की लगाम लग जाती है ना तो वो विवश हो जाते हैं। मोदी जी चाह करके भी अभी वही करेंगे जो उनके गठबंधन के दल के लोग चाहेंगे, कोशिश वो करेंगे कि
ऐसे परिस्थितियों के लिए हमारे बड़े बुजुर्ग ये कहावत कहा करते रहे होंगे शायद कि अगर हाथी पर भी बैठे हो और समय खराब हो तो कुत्ता काट लेता है। प्रवीण जी, आप कुछ कहना चाह रहे थे?
दो चीज़ें मैं अशोक जी के बात से सहमत हूँ।
जी।
देखिए, एस्ट्रोलॉजी में कहावत है कि वक्त जो है एक ठठेरा है और हर टेढ़े बर्तन को सीधा कर देता है।
हम्म
तो एक ब्रेक लगना भी इनके थोड़ा सा एरोगेंस जो आ रहा था वो ज़रूरी था, लेकिन उसी का एक और सूत्र है, किंग कुर्वन्ति ग्रह सर्वे जैसे केंद्र बृहस्पति।
हम्म।
बृहस्पति अभी इनके केंद्र में पद प्राप्ति के घर में आके लग्न को देख रहा है, हर संकट से ये बृहस्पति इनको निकाल देगा,
केंद्र में है तो क्या? तो मतलब संकट है लेकिन निकल जाएँगे।
निकल जाएंगे।
तो बड़ी दिलचस्प स्थिति होने वाली है आगे आने वाले दिनों में। सिर्फ शपथ ग्रहण से परिस्थितियां शांत हो जाए, सही तरीके से सरकार काम करते रहे, ये अगर उम्मीद आप लगाकर रख रहे हैं तो अभी जो हमारे विशेषज्ञ कह रहे हैं आपकी उम्मीदें धराशायी होंगी और दिल्ली में बहुत ही दिलचस्प राजनीतिक परिस्थितियां देखने को देशवासियों को मिलेगी। अशोक जी।
इन दीपक, हम इन दोनों विशेषज्ञ से अब अंतिम, चूंकि हम लोगों का कार्यक्रम है, कि आप ये बताइए कि क्या राहुल गांधी को जिस तरह से ग्रह ने मदद की है, अखिलेश यादव को जिस तरह से ग्रह ने नक्षत्र ने सपोर्ट किया, क्या दूर दूर तक संभावना है, ऐसी बनती है क्या कि इस पांच वर्षों के कार्यकाल में क्या वो मोदी को हटा करके सत्ता पर बैठ सकते हैं?
जी।
इस तरह की कहीं दूर दूर तक संभावना है क्या?
लेकिन सर एक चीज हम कहना चाहेंगे सर कि बृहस्पति तो अभी सर नीच भाव में चल रहा है, तो
जरूर।
कहाँ बृहस्पति मकर में नीच का होता है, अभी ऋषभ में है तो नीच कहाँ से हो गया भाई?
बृहस्पति नी, नी, नीच का, हाँ तो बृहस्पति नीच में चल रहा है सर अभी, तो कैसे इनको कहा जाएगा कि सरकार बना लेंगे?
ऋषभ में है बृहस्पति, कहाँ से नीच का है पंडित जी?
क्या मतलब आपके मुताबिक मोदी जी सरकार भी नहीं बना पाएंगे?
ना ना सर, अभी नहीं
पंचांग को सही रूप से देखे तो
हाँ हाँ।
कह रहे हैं सर, छह महीना के बाद बता रहे हैं, छह
सही।
हम्म हम्म
महीना के अंतराल में इस बीच में अभी तो सरकार बनेगा इनका, लेकिन बीच में इनका उथल पुथल मतलब तीसरा प्रधानमंत्री बनेंगे, लेकिन इसमें यहाँ हम वजह देख रहे हैं कि इनका बृहस्पति तो नीच का चल रहा है, अभी बृहस्पति को देख रहा है, मतलब कि बृहस्पति को
हम्म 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 मतलब आपके मुताबिक क्या हो सकता है?
पंडित जी बड़ी विनम्रता से मैं कहूँगा कि कृपया
हमारे हिसाब से
एक मिनट।
पंचांग सही रूप से देखें।
हम्म।
शनि अगर आपका एक ग्रह अगर मजबूत है कुंडली में तो आपको राजयोग दे देगा।
हम्म। नहीं, एक शब्द में हम ये जानना चाहते हैं कि क्या दूर दूर तक संभावना ऐसी बनती है क्या?
हाँ। मंगल इनका कमजोर पूर्ण रूप से है
मैं बताता हूँ,
किनका?
सर, मोदी
मोदी जी का।
मैं बताता हूँ,
जी का मंगल कमजोर।
राहुल गांधी के बारे में हम पूछ रहे हैं,
राहुल गांधी जी का शनि मजबूत होने जा रहा है।
मैं मैं बताता हूँ, मैं बता रहा हूँ।
आप बताइए।
राहुल गांधी की जो कुंडली है, मैंने एक फेसबुक पे पोस्ट डाला था और आपने अशोक जी पढ़ा होगा उसको, उसमें मैंने लिखा था कि इनकी उतनी बुरी कुंडली नहीं है जितना इनकी अभी कांग्रेस पार्टी का है।
हम्म।
पार्टी में साथ सुधार हुआ इनका हुआ, लेकिन ओवरऑल इनकी कुंडली ऐसी नहीं है कि ये कभी प्रधानमंत्री बन गए, कभी प्रधानमंत्री नहीं बन पाएंगे, ये हमारा मानना है।
हाँ।
अखिलेश जी की कुंडली मेरे पास नहीं है तो उस पर मैं कमेंट नहीं कर सकता हूँ।
तो ये बहुत बड़ी बात है। और
<laughs> नहीं सर, हम एक कहना चाह रहे हैं कि राजयोग बन रहा है।
हम्म,
अब शनि किनको बना देगा राजयोगी तो कोई जानता नहीं है।
बिल्कुल।
ए मंगल किसको सहायता करेगा? मंगल कमजोर पड़ गया है ना, इसलिए समाज में इनका थोड़ा सा कीचड़ उछल रहा है। अगर मंगल इनका मजबूत रहता मोदी जी का पूर्ण रूप से, तो कोई कहीं तरह का कोई इनका विरोध ही नहीं करता। अगर आपका मंगल खराब है तो आपके भाई, आपके मित्र, आपके पत्नी, आपके पुत्र, जितने आपके कुटुंब मित्र हैं वो सब आपके खिलाफ रहेंगे। यही बात हो गया मोदी जी।
देखिए पंडित जी, आप, आप उसी आप ही की बात को मैं सपोर्ट करता हूँ। तो ज्योतिष की भाषा में छठ नहीं नहीं छठे का स्वामी होकर के लग्न में बैठा है, विरोधी इनके हमेशा होंगे, लेकिन वही लग्न का स्वामी भी है और मेष की तुलना में वृश्चिक का मंगल ज़्यादा शक्तिशाली होता है, इसलिए फाइनली वो हर वक्त निकल के आएंगे।
नहीं सर, हमें नहीं कह रहे, आपका दूसरा अध्ययन होगा, मतलब यह नहीं कह रहे। हम एक चीज और कहना चाहेंगे सर।
और जो आदमी भारत के इतिहास में पहले व्यक्ति हैं जो पंद्रह साल लगातार मुख्यमंत्री रहे हैं, दस साल लगातार प्रधानमंत्री हैं और अगले पाँच साल आ रहे हैं, इससे बढ़िया मंगल का उदाहरण क्या हो सकता है?
हाँ ठीक है, ठीक है, हमें ये सपोर्ट कर रहे हैं आपका। नहीं नहीं, हम आपको सपोर्ट कर रहे हैं। अभी इन उस समय था मंगल मजबूत, तो मंगल मजबूत था तब ना उनको कोई हिला नहीं सका।
आज भी मंगल मजबूत है, शत्रुहंता योग में है।
मंगल मजबूत था सर तो कोई ही कोई हिला नहीं सका।
मैंने उसी दिन कहा था कि आज आया है और वो जीत गए,
इसमें इसमें तो सही में कोई शंका नहीं है कि मंगल अभी भी मजबूत है, तब वो शपथ ले रहे हैं।
अब नहीं है
छः महीने के बाद फिर हम लोग वो चर्चा करेंगे,
नहीं ले पाते,
<laughs> ना, ठीक है वो।
लेकिन अभी तो ये संभावना बन रही है कि फिर से नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बनेंगे। और हमने पहले भी कहा है, अपने दर्शकों को अभी अब भी बता रहे हैं कि हमारा मूल उद्देश्य सिर्फ ये था कि आदमी अगर कर्म करता है तो कहा जाता है कि उसके साथ भाग्य भी उसका कितना साथ देता है।
साथ देता है।
इसीलिए हमने एक जून को भी इस पर चर्चा की थी और आज भी चूंकि इस सरकार का गठन होना है, नए प्रधान फिर शपथ ग्रहण समारोह होने हैं, उसके पहले हमने ये इसलिए चर्चा की कि जो exitpoll था वो exitpoll धाराशायी हुआ, हमारा जो एग्जैक्ट पोल था वो सही हुआ। फिर हम ये भी बात कर रहे हैं कि अगले प्रधानमंत्री के रूप में फिर नरेंद्र मोदी आ रहे हैं। संकट है, इस संकट से किस तरह से वो निजात पाते हैं इसके लिए थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा।
और सर कहना चाहेंगे हम, सरकार आपको छः महीना से ज़्यादा नहीं चलेगी और उसमें क्या है कि फिर चुनाव होगा।
फिर अगर प्रधानमंत्री,
चलिए, तो मध्यावधि चुनाव की भी भविष्यवाणी कर रहे हैं आचार्य कमलेश जी, आप भी चलते चलते कुछ कहना चाहेंगे, आखिरी टिप्पणी प्रवीण जी।
देखिए, उसके लिए हम लोग बनाते हैं कि जिस वक्त शपथ ग्रहण बन रहा है उसका कुंडली बना करके वहाँ पर देखा तो स्थिरता उस वक्त हम कमेंट कर पाएंगे एग्जैक्ट टाइम क्या है।
हम्म। हम्म।
जो मैं अभी ये कहना चाह रहा था कि ज्योतिष कोई अंधविश्वास नहीं फैलाता है, भाग्य जो है पुरुषार्थ का पीछा करती है और पुरुषार्थ की कमी उस व्यक्ति में नहीं है।
बिल्कुल।
पचहत्तर दिन में दो सौ तेरह सभाएं जिस उम्र में उन्होंने किया है, तीनों मिलकर के वो नहीं कर पाए। तो पुरुषार्थ की जय हो।
बिल्कुल, पुरुषार्थ की जय हो। भाग्य पुरुषार्थ का पीछा करता है, लेकिन चक्रव्यूह जब ग्रह रचते हैं तो फिर उन चक्रव्यूहों को भेदना भी मुश्किल हो जाता है।
और ये भी मैंने अनुभव किया इसमें कि हम ज्योतिष को देखे कि इसमें दूसरा कोई प्राइम मिनिस्टर बनने की भी संभावना बन रहा है, व्यक्त बन रहा है।
जी। चलिए, मध्यावधि चुनाव और दूसरा प्रधानमंत्री इस पस, इस पक्ष में, चलिए वो संभावनाएं भी हैं।
हाँ हाँ, दूसरा प्रधानमंत्री बनने की भी संभावना है, जहाँ तक हमने देख रहे हैं जैसा।
तो हम संभावनाओं पर बातचीत कर रहे थे और हमारी संभावनाएं exitpoll से जुड़ी हुई सटीक साबित हुई हैं, तो क्या ये संभावनाएं भी समय पर सटीक साबित होंगी? आप kashish news के साथ जुड़े रहेंगे तो वो भी जान जाएंगे। फिलहाल आज के इस विशेष कार्यक्रम में बहुत बहुत धन्यवाद तमाम मेहमानों का हमारे साथ जुड़ने के लिए। अशोक मिश्रा जी आपका भी धन्यवाद, प्रवीण कुमार सिंह जी, आचार्य कमलेश पंडित जी, आप लोगों को समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
सभी का धन्यवाद मुझे बुलाने के लिए।
तो इस खास पेशकश में फिलहाल इतना ही। kashish news सटीक, प्रमाणिक और तथ्यपरक सूचनाएं ही आप तक पहुंचाता है। भले ही आप विश्वास करें या ना करें, लेकिन हम विश्वसनीय खबरें आप तक पहुंचाते हैं, तो उस विश्वसनीयता पर, समय की कसौटी पर खरे भी उतरते हैं और ये हमने फिर से साबित किया है। kashish news के साथ जुड़े रहें। इस खास पेशकश में फिलहाल इतना ही। देखते रहिए kashish news.